हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आपको इस वीडियो में धनिया और पुदीना की दही वाली चटनी कैसे बनाते हैं ये बताऊंगी और ये टेस्टी और इजी दोरों है तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना दही वाली चटनी बनाने के लिए हमने वन फॉर्थ कब दही ले लिया है और ये हमने आधा छोटा समजीरा ले लिया है और ये आधा इंद से भीकम अध्रा का टुकड़ा हमने लिये है एक हरी मर्ष। हर्इ मर्ष बड़ी है इसलिए हमने एक ही लिया है ने तो आप दो भी ले सकते हैं और यह हम धनिया का पत्ता ले लिए हैं इसे हमने चाल से पास बार अच्छे से वाश कर लिया था पाने में और यह हम थोड़ी से पुदीना के पत्ते ले लिए हैं अब हम मिक्सर जार में सबसे पहले दही डाल देते हैं इसके बाद हम इसमें जीरा डाल देते हैं अब हम इसमें पुदीना के पते डाल देंगे, फराधनियार डाल देंगे, अद्रक डाल देंगे, और ये हरी मेश डाल देते हैं अब हम इसमें टेस्ट के कॉडिंग नमक डाल देते हैं, इसे हमने ग्राइंड कर लिया है, अब हम इसको बाॉल में निकाल लेते हैं यह देखिए हमारी दही वाली चटनी रेडी हो चुकी है यह टेस्ट में बहुत ही अच्छा है और इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं तो अगर यह हमारी रेचिपी आपको पसंद आती है तो आप इसे ज़रूर ट्राय करें और हमारे इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भोले थैंक यू फो वचिंग मैं वीडियो